बुर्ण बच्चों इसलिए फ्लास में हमने आकार की मातरा पढ़ी थी इससे समबन्दित यह है आपका पेज नंबर 14 इसमें एक्टिविटी है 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 आप कुछ करें इसको आप लोग को समझना होगा जो इधर आकार की मात्रा हम पढ़े थे यह सब्द जोरना है यह मात्रा वाले सब्द हैं दो तीन चार अच्छार इससे समबन्दित यह है यहाँ पर हेडिंग पहले हम देखते हैं क्या है दिये गए अच्छरों में से दिये गए अच्छर यह जो है अच्छर दिया गया है मात्रावा के साथ में अकार की मात्रा है में से सही अच्छर चून कर खाली बॉक्सों को पूरा कीजिए यह जो दिया हुआ है कुछ अच्छर है फाइब है यहाँ पे इसी में से चून करके यह जो खाली बॉक्स है इसमें हमें भरना है तो कोई भी अच्छर हम नहीं भर देंगे पहले हम उनको समझना होगा कि कौन सा अच्छर जालेंगे कि कोई एक सब्द बने जिसका की कोई अर्थ निकलता हो तो एक और फिर से हेडिन देते हैं दिये गए अच्छरों में से यह जो अच्छर दिया गया है इसमें से चून करके यह जो बॉक्स है उसमें हमको सही अच्छर भरना है तो यहां box खाली है घ्यान देंगे यह box खाली है यहां पे ज है और यहां पे र है तो हम सोचेंगे कि यहां पे कौन सा अच्छा डालें कि एक सब्द बनेगा कोई चीज का नाम बनेगा तो यहाँ पर हम देखते हैं यहाँ पर क्या है यह बा है यह ना है यह गा है यह खा है और यह प्ला है तो यहाँ पर जो और र है तो यहाँ पर अगर हम गा डालेंगे गा डालेंगे गो और आ गा तो गा ज़र गाजर क्या बन जाएगा गाजड है ना एक फल का नाम प्यार हो जाता है गाजड इस तरह से अब नीचे देखते हैं नीचे है तो ये है वह, क्या है वह, उसके बाद वाला जो बाक्स है खाली है अब इसमें हमें इमें से चून के यहां पे डालना है तो हम कौन सा अच्छा डालेंगे, सोचिए, आजी सोचिए जरा, यहाँ पर हम डालेंगे, अगर हम लप पर ला, ला अगर हम यहाँ पर भरते हैं, तो क्या बन जाता है, तबला, क्या बन जाता है, तबला, इस तरह से बन गा, यहाँ उपर में हम गा डालेंगे, तो गाज़ सब्द बन रहा है जिसका कोई भी मतलब मतलब निकल रहा है है ना इसी तरह से हम यह देखते हैं यहां पर है और बीच वाला बॉक्स है खाली है और यहां पर रह है तो और रह बीच में हम क्या डालेंगे बीच में हम ना डालेंगे ना देखिए इसमें है ना यहां पर है ना जो यहाँ पर हम ना डालेंगे , मुहार फुर्स और क्रीटान और कम स्पाइब नार इसी तरह से यहाँ पर देखते हैं , यहाँ भाट सुब पर भर्स भाट यह भाट झानल डालेंगे 기본 तो क्या बन जाएगा? चरखा अब खा भी भरा गिया, ला भी भरा गिया, गा भी भरा गिया और ना भी भरा गिया बस क्या wanna बच्चा है? बा यहाँ पे आगे बक्स में यह खाली है ये है द और ये है ल आगे में जो बचा हुआ है वो हम डालेंगे बा क्या डालेंगे बा तो क्या बन जाएगा बादल क्या बनेगा बादल है ना इस तरह से बादल तो यहां यह बन गिया गाजर, यहां बन गिया तबला, यह बन गिया आनार, यहां बन गिया चर्खा और यह बन गिया बादल आईए हम इसे बोर्ट पे आपको लिखते समझाते हैं, आपको समझ में आ जाएगा देखिए यह है यहाँ पर हम बीच में अच्छर लिखे हैं इन ही अच्छरों में से जो है वो चुनके इन बॉक्स में भरने हैं तो यहाँ पे यह जो है और यह रो है तो हम क्या यहाँ पे डालेंगे अभी आपको बताएं क्या डालेंगे यह गो क्या डालेंगे गा यहाँ पे हम गा ऐसे हम गा लिख देते हैं तो क्या बन जाएगा गाजर गाजर क्या बन दिया गाजर हो गया अभी यह है तो बो और यह यहां पर क्या बताए थे ला यह चीब भरेंगे ला एसे ही देते हैं तो क्या बन जाएगा तब ला मिला के पढ़ेंगे हम तब ला सारे आकार की मात्रा आकार की मात्रा वाले हम पढ़ेंगे उनी से संबंदित है यह किरियत ला यहां पर है औ यहां पर भरेंगे न न तो क्या बन गया औ नार अब देते हैं यहां पर है चो क्या है चो चर खा इस तरह से और यह बच गया बा यहां पर हम भर देगे बा क्या बन गिया बादल बादल क्या बन गिया बादल इस तरह से देखिए ये गाजर तबिला अर्नार चर्खा और बादल देखने आपको तो ये ये चीड़ा आपको कौपी पे बनानी है अब हम ये नमबर बन है अब हम नमबर टू बनाएए अब ये हो बच्छो नमबर टू है हम हेडिंग पहले परकर समझते हैं सही सब्द से खाली अस्थान भरिये इसमें तीन सब्द दिये हुए हैं देख रहे हैं और यह ये इसी मेंसीज जो चूंके यहां पे जो डॉट डॉट दिया हुद है यहां पे हमें भढ़ना है, सही सब्द, कोई भी सब्द हम इसमें नहीं डालेंगे पहले हम यहां संटेंस देखेंगे, पढ़ेंगे, उसके बाद हम सोचेंगे कि यहां पे क्या सही भढ़ना होगा इस तरह से तो यहां यह पहला है भगवान है बाजार है और यह है चला यह तीन है दिख रहा है आपको अगर आपके पास भी किताब है बुक है तो निकाल के देख सकते हैं ज्यादा अच्छे से समझ पाएंगे देखें नमबर वन है नमबर वन यहां राजा लिखा हुए है उसके बाद dot dot है राजा जा लिखा हुआ है राजा जा बीच में dot है तो यहां से चुनके हमें सही सब्द बनने है तो राजा जा राजा कहां जा सकता है राजा बाजार कहां बाजार कोई भी काम के लिए समाल लाने के लिए कोई वस्तुलाने के लिए जा सकता है तो यहाँ पे हम लिखेंगे राजा बाजार जा अगर हम पर रहें मिला के एक संटेंस बन रहा है तो एकडम यह सही लग रहा है अगर हम यहाँ पे लिखेंगे राजा चला जा नहीं गलत होगा राजा भगवान जा नहीं कलत होगा तो इस तरह से राजा बाजार जा ये बिल्कुल सही बैठ रहा है और इसे एक अर्थ भी निकल रहा है कि राजा बाजार जाने के लिए बोला जा रहा है ताकि वो कोई भी समान या कोई भी काम के लिए बाजार जाने के लिए बोला जा र नमबर टू है, खाना खाकर कर, खाना खाकर कर, तो खाना खाकर क्या कर, खाना खाकर क्या कर, तो भगवान, खाना खाकर भगवान कर, नहीं, नहीं सही हो रहा है, खाना खाकर चला कर, हमें खाना खा कर के कुछ देट तखलना चाहिए चलना चाहिए ताकि हमारा जो खाना है वो पच सके हमारा सरी स्वस्त्र सके तो खाना खा कर चला कर यहां पे हम क्या भरेंगे चला यहां पे भरेंगे टू नमबर में चला वन नमबर में भरेंगे बाजार और टू नमबर में भरेंगे चला इस तरह से एक संटेंस एक बात बन रहा है खाना खाकर चला कर अब देखिए नंबर थिरी है नंबर थिरी है सबसे पहले डॉड दिया हुआ है उसके बाद है का नाम याद रख का नाम याद रख तो किसका नाम याद रख तो बजार भी हम भर चुके हैं चला भी हम भर चुके हैं है ना अब बच गया भगवान क्या बच गया भगवान तो हम यहां पर नंबर थिरी में भगवान भरेंगे क्या भरेंगे भगवान भगवान का नाम याद रख है पुरा एक वार्ट है कंप्लीट हो जा रहा हमारा और ये अंक में फुल स्टॉप है इस पर ज्यान देंगे जब भी हम इसे लिखेंगे कॉपी पे तो जब एक वार्ट तूड़ा होता है तो अंक में लाश्टी हम क्या फुल स्टॉप देते हैं एक पाई नमब सा पाई खीस देते हैं उसे हम फुल स्टॉप और ये हिंदी में फुल्न विराम बोलते हैं आज इसे हम बोड़पे समधा देते हैं ताकि आपको समझने आ जाए देखे बोड़पे हम देखे हुए है यहाँ पर, सही सब्द से, सही सब्द से खाली अस्थान भरिये, यह जो सब्द है, इसी में से चूंग करके हमें, यह खाली जगह है, डौड है यहाँ पर, तो इसमें से चूंग के हमें भरना है भी जैसे हम बुक में बताएं, नंबर बन है, राजा, राजा, जा, तो राजा कहां जाएगा बाजार कहां जाएगा बाजार तो इस तरह से हम यहां बाजार इस तरह से इस तरह से हम बाजार उभरेंगे से ठीक है अब नमबर टू है खाना खाकर चला कर यह चीज़ है ना चला कर खाना खाकर यहां पे लिखेंगे चला इस तरह से खाना खाकर चला कर हो गया? अब ये बच गया भगवान तो नमबर थिरी में हम क्या लिखेंगे? भगवान इस तरह से भगवान का नाम याद रख भगवान का नाम याद रख हमारा पूरा एक वात कम्प्लीट हो जा रहा है है ना? राजा बजार जा खाना खाकर चला कर भगवान का नाम याद रख हो गया? देखिए इस तरह से खाली जगा मार गया है ना? तो इसे काफी पे लिख लेना है और बनाना है घर पे आपका होंबर खेंगे आप देखिए नपर खीरी है इसमें एक वात इसमें भी दिया हुआ है बीच में ये आपको चीत्र दिया हुआ है इसे पाचानना है और इसी के ठीक मीचे बॉक्स बना हुआ है जिसमें ये जो चीत्र है इसका नाम आपको लिखने है तो पहले हम देखते हैं चीत्र देकर वात के पूरे किजिए ये जो वात के है इसमें ये चीत्र दे दिया है तो यहाँ समझो ये खाली चाग लगी है और ये बॉक्स बना दिया है ठीक मीचे ताकि ये चीत्र को देखो पहचाणों और उसका नाम इसमें भरो, है ना, तो दिख रहा है सई से, यहाँपे हैं, राजा, क्या है राजा? यह चित्र देखो, किस चित्र का है पहचाणों, हम आगे बढ़ते हैं खा रहा था क्या है ये गाजर क्या है गाजर तो राजा क्या खा रहा था गाजर क्या खा रहा था गाजर तो हम ये box में क्या भरेंगे बिल्कुल सही क्या भरेंगे गाजर क्या भरेंगे गाजर ठीक है राजा गाजर खा रहा था यहाँ पे हम गाजर भढ़ेंगे इस तरह से हम काफी बना लेंगे और वहाँ पे हम गाजर भढ़ देंगे बॉक्स में हम इसे बोलपे ही बता देंगे यहाँ पे यह है राम क्या है राम राम यह चितर दिया हुआ है जिसे आपको पाचाना है और ये चितर का नाम जो है ये box में भढ़ने है तो राम बजा रहा था ये चितर किस चितर का है जहाँ से देखो बताओ क्या है हाँ बाजा क्या है बाजा तो राम क्या बजा रहा था बाजा क्या बजा रहा था बाजा तो ये box में हम क्या भरेंगे बाजा, क्या भरेंगे बाजा, इस तरह से ये पुरा वाक जो है, complete होड़ा है, ये है राजा गाजर खा रहा था, box में गाजर और यहाँ पे राम बाजा बजा रहा था, यहाँ पे हम क्या भरेंगे बाजा, क्या भरेंगे बाजा, आए हम इसे ग तो यह हमने आपको नमबर तिसरा बताया चीत्रे देखकर यह बाक्स में भरने है तो यह चीत्रे की चीत्र का है बताया आपको हम गाजड क्या है गाजड तो राजा गाजड गाजड खा रहा है तो यहां पे खा रहा था खा रहा था फुल स्टॉप है फिर यहां पे है राम बाजा यहां पे चीत्रे की चीत्र का है बाजा का बुक देख लेंगे राम बाजा बजा रहा था यह पूरा एक वाट गंपलीट हो गया राजा गाजड खा रहा था राम बजा बजा रहा था इस तरह से नमबर थी भी आपका पूरा हो गया है देखिए यह जो बॉक्स में गाजड लिखेंगे और यहां पे बाजा लिखेंगे अब नमबर फोर पे हैं इस तरह से दिखेंगे यहां पे यह राइटिंग लिखना है कापी पे आपको राइटिंग लिखना है ताकि राइटिंग आपका अच्छा सुन्दर सुन्दर देख करके जो यह लिखा हुआ है सुलेख लिखिए तो मामा आएं क्या है मामा आएं आम लाएं फुलस्टव एक बात हो गया यह हो गया दूसरा बात क्या फुलस्टव हो गया तो यह आपका एक बात कंप्लिट होता है इसी को दोहराना है यहाँ पे इसी को दोहराना है मामा आएं आम लाएं इस तरह से बस इसी को देख करके और लाइं में आपको सुलेक लिखना है तो यह आपका दिया है ताकि आपका राइटिंग जो है हैंड राइटिंग जो है वो आपका सही हो सुंदर हो तो घर पे, कॉपी पे, ये चील एक्टिविटी आपको बनाना है ये पाठ थिरी का है अकार की मात्रा का आपका एक्टिविटी है आप कुछ करें तो ये सब हम आपको बता चुके हैं, आपको समझ में आ गिया होगा तो आप उसे कॉपी पे बनाएंगी, बुके द्वारा देख करके ठीक है? इस तरह से बाई